Hello doston, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel moralvishva में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि आज की वीडियो है overthinking पे, यानी overthinking क्या है, कैसे overthinking से निकला जाए। दोस्तों, दो चीज़ें होती हैं जिनमें से सबसे पहला है दिमाग की कचड़ पचड़, यानी दिमाग में अननेसेसरी रैंडमली कुछ भी थॉट चलते रहना, ये होती है दिमाग की कचड़ पचड़, यानी उनका किसी भी चीज़ से कोई भी रिलेशन नहीं होता, बस अननेसेसरी थॉट्स चलते रहते हैं। इस टॉपिक पे हमने वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसकी लिंक मिल जाएगी। और दूसरा होता है overthinking. overthinking मतलब बहुत ही ज़्यादा सोचना, बहुत ही ज़्यादा विचार करना। तो आज हम बात करने वाले हैं overthinking की, कि overthinking को आखिर कैसे जड़ से ठीक करें। इस समस्या को ठीक करने से पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि overthinking है क्या, क्योंकि बिना किसी समस्या को जाने उसका इलाज कर पाना मुश्किल है। दोस्तों, overthinking बेसिकली हमारे थॉट्स होते हैं, हमारे विचार होती है, हमारे सोच होते हैं, मतलब उनमें हम कुछ भी सोचते रहते हैं, किसी भी विचार में खो जाते हैं। अब मान लीजिए कोई छोटा सा विचार आपके मन में आया, शुरू कहीं से किया था और पहुंच कहीं और गए अपने विचारों के माध्यम से, ये पूरा चैन के जैसे बने हुए चलते रहते हैं विचार। तो अब भैया बात कर लेते हैं, क्या इसके कोई नुकसान है, क्या इसके कोई साइड इफेक्ट है? तो दोस्तों बिल्कुल भी नहीं, इसका कोई भी नुकसान नहीं है, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। वो जो दिमाग के कचड़ पचड़ वाले जो वीडियो मैंने बनाई थी उसमें साइड इफेक्ट थे, काफ़ी सारे साइड इफेक्ट उसके हैं, पर जो overthinking है इसके साइड इफेक्ट्स बहुत ही कम हैं, ना के बराबर हैं। अब दोस्तों बेसिकली दो तरीके की overthinking होती है। आपको किस overthinking से खतरा है ये अभी हम बताते हैं। तो दोस्तों बेसिकली दो तरीके के विचार होते हैं, एक वो जो यूज़फुल होता है हमारे लिए, जो हम जानबूझकर सोचते हैं, और दूसरा वो जो अननेसेसरी होता है, जिनका कोई मतलब नहीं होता, कोई अर्थ नहीं होता सोचने ना सोचने का। दूसरे उस किस्म के विचार होते हैं। अच्छा, जो दूसरे किस्म के होते हैं इन्हीं को हमें रोकने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि ये खतरनाक हैं। क्यों? क्योंकि ये हम जब बहुत ही ज़्यादा सोचते हैं तो इसके चलते हमारी एनर्जी, हमारी ब्रेन की एनर्जी बहुत ही ज़्यादा खर्चा होती है, जिसके चलते हम थका थका महसूस करने लगते हैं, और भी काफ़ी सारे साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं इसके। अच्छा, जो पहले तरीके का बताया इसको रोकने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये हम इंसानों की खासियत है सोचना, क्योंकि हम लोग सोच समझ के ही हर काम को करते हैं, हर डिसीज़न को लेते हैं। दुनिया में जितने भी आविष्कार हुए हैं, जितनी भी नई चीज़ें आई हैं, वो जाहिर सी बात है किसी ना किसी ने सोचा है, उस पर मेहनत की है, तब जाके वो चीज़ वास्तविकता में आई है। पर ये जो दूसरे प्रकार की चीज़ होती है ना, जो अननेसेसरी थॉट्स होते हैं, इनका कोई भी मतलब नहीं होता है। अब हम जान लेते हैं कि आखिर ये अननेसेसरी थॉट्स होते कैसे हैं। अब मान लीजिए कि पास्ट में आपके साथ कोई इंसिडेंट हुआ, किसी ने आपको कुछ कह दिया, अब आप उस बात को याद करते रहते हो कि इसने मुझे ये कहा, इसने मुझे ये कहा, इसने मुझे ये कैसे कहा, अब अगली बार ये मुझे मिलेगा तो मैं इसको ये जवाब दूंगा, फिर वो मुझे ये कहेगा मैं उसको वो कहूँगा। ऐसे मतलब एक फिल्म बनाते रहते हैं अपने दिमाग में। और इस समस्या से पीड़ित लोग फ्यूचर के बारे में भी बहुत ज़्यादा सोचते रहते हैं कि भविष्य में मुझे ये करना है, फिर मुझे वो करना है, फिर आ, मुझे यहाँ एडमिशन ले लेना है, फिर मुझे ये जॉब कर लेना है, फिर ऐसे ऐसे जॉब करूँगा, ये अमीर बन जाऊँगा, वहाँ पहुँच जाऊँगा। ऐसे दिमाग में खिचड़ी बनाते रहते हैं, भले ही वो वास्तविकता में बदले या ना बदले, बस डे ड्रीमर बने रहते हैं, खुली आंखों से सपने देखते रहते हैं।
हालांकि सपने देखना गलत बात नहीं है, पर आप सपनों में ही जीने लगे तो ये एक हानिकारक बात है। तो दोस्तों, अब हम जान लेते हैं कि आखिर इसका इलाज क्या है। दोस्तों, जैसे भी आपके मन में कोई थॉट आता है, कोई विचार आता है, तो उसको पहले एंड में ही आपको रोकना होगा। जैसे मान लीजिए कोई भी विचार आपके मन में आया तो उस विचार को आगे बढ़ाने से पहले आपको ये समझ लेना है कि ये विचार मेरे लिए यूज़फुल है या नहीं। अगर वो यूज़फुल है तो बिल्कुल आप सोचिए, और अगर यूज़फुल नहीं है तो उसको पहले एंड से ही रोक दीजिए, उसको आगे ना बढ़ने दीजिए। दोस्तों, जब आप अपने विचारों के प्रति सचेत होने लगते हैं तो धीरे धीरे ऑटोमेटिक ये समस्या रुकने लगती है, ये विचार और थॉट्स रुकने लगते हैं। अच्छा, एक और कारण होता है जिसके वजह से हम overthinking करने पे मजबूर हो जाते हैं, वो ये कि हमारे पास्ट में जो चीज़ें हुई होती हैं, यानी जो चीज़ें हमारे मन में भर गई होती हैं, वो बाहर पॉपअप होती रहती हैं। मान लीजिए किसी ने आपको कुछ बुरा कह दिया या आपकी इंसल्ट कर दी, तो ये विचार आपके मन में बैठ जाता है और आप overthinking करने पे मजबूर हो जाते हैं। तो इसका एक अच्छा तरीका है अपने मन को हल्का करने के लिए और उन विचारों से फ्री करने के लिए, आप एक पेपर उठाएं, एक पेन उठाएं और जो भी आपके साथ हुआ है उसको लिख दें। जब आप किसी चीज़ को लिख देते हैं तो आप समझ लीजिए अपने मन के बोझ को निकाल कर आपने उस पेपर पे डाल दिया। तो इसके चलते जो विचार आपको परेशान कर रहे थे, आपके मन पे जो बोझ बन के बैठे हुए थे, वो उतर जाते हैं और आप फ्री माइंडेड हो जाते हैं और उन विचारों से मुक्त हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये जो दो तरीके मैंने बताए, ये बहुत ही अच्छे और बहुत ही बेस्ट तरीका है overthinking को ख़त्म करने का। दोस्तों, इन तरीकों का यूज़ करके काफ़ी लोगों ने overthinking को ख़त्म किया है। तो दोस्तों, आप भी इन तरीकों का यूज़ करें और overthinking को पहली फुर्सत में नेग्लेक्ट करें। तो दोस्तों, ये वीडियो कैसी लगी आपको ये कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर आपको कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में बिल्कुल लिखें, क्योंकि हम।